नमस्कार मेरा प्रश्न आज उद्व ठाकने साहब से है उद्व ठाकने साहब नमस्कार मैं सुनिल पाल जाइद आप मुझे जानते होंगे क्या हमें प्रश्ण करने का हग तो है ना आपसे उसी हग से एक नागरिक होने के नाते एक महाराश्टी होने के नाते आपसे और देशकर नागरिक होने के नाते आपसे प्रश्ण करना हूँ लॉक्डाउन जो आप कर रहे हैं जो गाइडलाइन्स आई हैं वह तो सब फॉलो किया जा रहा है तक रिसमें बहुत सरी जिसे मेस गाइड हो रही है और मेस गाइड यह है कि जो छोटे-छोटे दुकान वाले लोग हैं उन पर लाठियां बरसा ही जा रही है सबजी वालों प करना पड़ेगा सर साल बर वो बहुत बुरे हाल में रहें किराय पे रहते हैं उनके बच्चे स्कूल कहीं असपास में पढ़ते हैं या ऑनलाइन जो भी है लेकिन फीस तो बढ़नी पढ़ती है कोई घर मालिक भाड़ा कम करने को तयार नहीं है सर कोई स्कूल अपने कोड़ेट खोलियों में रहते हैं वो गरीब लो बच्चा अगर भूख से बिलगे गा तो बाप तो घर से बाहर जाएगा ना सर कमाने के लिए वो थोड़ी देखे कर लाउट डाउन है वो बोले का कोरोना से उमरने से अच्छा है बाहर जाके कुछ कमा के लाओ आप तो ब जितनी आम जनता है के प्राउब्लम को समझिया लाउट डाउन किसी समस्या का हाल नहीं हमने पहले देख लिया है बहुत लाउट डाउन कर लिया हमने कुछ नहीं हुआ और अभी भी कुछ नहीं हो और यह किस टाइब का कानून प्रनाली है सर कि सिर्फ गरीबों के लिए बड़े बड़े लोग तो रैलिया कर रहे हैं बड़े बड़े नेता तो रैलिया कर रहे हैं उनसे आप सवाल पूछे ना उनसे तो आप सवाल पूछते नहीं है लाउट डाउन कर दीजिए ऐसा नहीं होता है सर एक मजदूर आदमे खुशी से बाहर दुकान नहीं लगा है उसके कर्चे हैं सर उसके बच्चे हैं उसका परिवार है उसको रेंट देना है उसको जीना है लाउंटान में छोटी छोटे घर आपके सर आपके सर बड़े लोग है सर राजार मानीक लोग हो आपके बहुत बड़े बड़े घर है आप साल बने घर से वहार नी निखलेंगे न तो भी आपका कि घर के कमड़े खत्म नहीं होंगे कमाई की जरूत आपको नहीं है भगवां की जैसे आप लोगों ने इतना काम कर लिया इतना सब है आपके पास में और इस श्वर ने आपको दिया है कि साथ पिडिया आपके बैठके का सकती है साथ पिडिया सर मैं आपसे हाज और की निवेदन करता हूं यह लाउड़ान जो है ना सर निवेदन है इससे में खुश नहीं हो सर हम कलाकार लोगों को तो छोड़ी दीजिए जीना हराम हो गया हर हर प्रोगाम हर इवैंट कैंसल हूंगे हैं कैंसल धैंसल हो रहे हमारे शो में हजार दूजार लोगी हाते हैं सर घ्लत अशला कोंगों सवाल करने वाला उनसे प्रशन करने आप कर सकते हैं उसे प्रश्ण कीज़ें आप जो हमको लॉक्डव लॉक्डव बोते रहतना एक सवाल उसे भी करिया और यह जो अस्य प्रत्थिशत बहिमान नीज वाले देन भर स्रीफ दोहीं इस दिखा रहे हैं कि को रॉना बढ़ गया को रॉना बढ़ गया और आये चलत है तो car you скаж aмо किसार इन्हों ने आपको वक्र दीया है यह आप को प्यार करते हैं यह का सम्मान करते हैं आफ भीका सम्मान कीजिया लाठियां वर्साना इनका अपमान करना इनको गालियां देना हाँ जड़ा Ilsek मास्क यहां हो गया तो लाटिया बर्सा देना जबा सही हो गया इतना इतना से गर कोरोना होने लगता तो सर दुनिया खतम हो ची क्यों होते है आप तो समझदार है ना सर आप क्यों है फ्रॉड डॉक्टरों की जो चंद फ्रॉड डॉक्टर है फ्रॉड जो हेल्थ और नाजि इनको बचाना आपका करतव है सर इन लोगों ने आप पर भरू सकिया है आप ऐसा नहीं कर सकते हैं बंद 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 नहीं चलेगा सर पागल हो जाएगा आदमी आप इनने बचाईए और इनको समझ यह तभी है आपको समझ पाएंगे तभी आपको आप समझ रहे ना मेरी कोई परस्टर किसी जाती बात नहीं है यह तकलीफ है लोगों की पहली बात तो यह लोगडाउन लोगडान कोई कारियागरत नहीं है सब लोग नियम पाल रहे हैं मैं खुद कह रहा हूँ भाईये बहनों नियम पालिए मास्क पहनिए सानिटाइज कीजिए साब सुतरा रहिए सोचल डिस्निंग रखिए और हर दुकान ता रखने को तयार है अपनी दुकान के सामने एक एक दो दो सनिटाइज रखने को तया लिए लोग बचने तो चीए है आप बोलते हो कि बचोगे जान बचेगी तो कमा लेंगे लेकिन परिस्तिती ऐसी है सर कि कमाएंगे नहीं तो बचेंगे नहीं आज कमाना जरूरी है वो टाइम चला गया जब थोड़ी बत लोगे के पास में गहने थे यह थे वो थे बरतन थे है अब बेजबाज के लोग अब प्लेन हो चुकी है अब उनके पास उनको पास में कुछ समझ में नहीं आ रहा है छोटा बच्छा विलग रड़ता है माबाप विचार किराये पर रहता है आद्मी टेंशन में हैं नौकरी नहीं यह प्रॉबलम है और कौन किसे मांगे सब स सबका प्रॉब्ल्म एक जैसा है प्ली जाली लॉकड़ोंगॉ मेरे अध्र दो कि निवादन करता है बंद किजी मेरा निवियतन आशरा है आप समझे सरबाद प्ली समझे सब रहा है मैं उम्मित करता है आप से कि आप समझेंगे आप बहौत समझदार है कि जै महारास्टे जै जाहिन जाह माराष्ट